आजकल अनेकों जनपदों के विभिन्न विद्यालयों में ग्रेज्यूटी हेतु सेवानिवृत्ति आयु 60 वर्ष या बासठ वर्ष का विकल्प भरवाया जा रहा है। कई शिक्षकों के मन में सवाल उठ रहे हैं कि सेवानिवृत्ति हेतु कौन सा विकल्प दिया जाए? 60 वर्ष में सेवानिवृत्ति का विकल्प भरने में फ़ायदा है या बासठ वर्ष में? आज के इस वीडियो में आपके सभी चिंताओं, संशयों पर विराम लग जाएगा। आज हम बताएँगे कि आपको कौन सा विकल्प चुनना चाहिए। हम बताएँगे कि आपने जो विकल्प दे दिया है, क्या आप भविष्य में रिटायरमेंट हेतु अपना विकल्प बदल सकते हैं? आप समझिए कि एडेड माध्यमिक स्कूलों में शिक्षकों की रिटायरमेंट की अधिकतम आयु बासठ वर्ष है। लेकिन अगर आप बासठ वर्ष की आयु में रिटायर होते हैं तो आपको ग्रेज्यूटी का लाभ नहीं मिलेगा। ग्रेज्यूटी का लाभ तभी मिलेगा जब आप 60 साल में रिटायर होंगे या 60 साल में रिटायर होने का विकल्प देंगे। अब सवाल है, ये ग्रेज्यूटी क्या है? अगर आप 60 साल पर सेवानिवृत्ति लेते हैं तो आपको पूरे 16 माह का वेतन, जो अधिकतम 20 लाख हो सकते हैं, आपको ग्रेज्यूटी के रूप में रिटायरमेंट के वक्त मिल जाता है। अगर कोई शिक्षक 60 साल पर रिटायरमेंट का विकल्प भरा है और उससे पूर्व उस शिक्षक की मौत हो जाए तो उसके परिवार को यह ग्रेज्यूटी अमाउंट दी जाती है। अगर वो शिक्षक ने बासठ साल पर रिटायरमेंट का विकल्प भर दिया है और 60 साल की आयु से पूर्व ही उसका निधन हो जाए तो ऐसी स्थिति में उसके परिवार को कोई ग्रेज्यूटी राशि नहीं दी जाएगी, क्योंकि उस शिक्षक ने तो बासठ साल पर रिटायरमेंट लेने का विकल्प दिया था। साठ वर्ष की आयु में रिटायरमेंट हेतु विकल्प भरने का सबसे अधिक फायदा इसी परिस्थिति में मिलता है। हम सभी शिक्षक साथियों को बताना चाहते हैं कि हमें 60 वर्ष का ही विकल्प चुनना चाहिए। एक और बात जानिए कि रिटायरमेंट वर्ष से पूर्व कभी भी आप अपने विकल्प बदल सकते हैं। मान लीजिए कि आपने 60 वर्ष का विकल्प दे दिया है तो और अपनी सेवा करते हुए आपकी उम्र उनसठ साल हो जाएगी, तो भी आप अपना विकल्प बदल कर चाहें तो सेवानिवृत्ति आयु बासठ साल कर सकते हैं। प्रत्येक साल आपको दो बार विकल्प बदलने का अधिकार है। आप चाहें तो अपनी सेवा काल में एक बार ही नहीं, बल्कि अनेकों बार रिटायरमेंट एज बदल सकते हैं। इसीलिए हमने आपसे कहा कि ग्रेज्यूटी हेतु 60 साल में सेवानिवृत्ति का विकल्प देनी चाहिए। ध्यान रहे कि बासठ वर्ष का विकल्प भरने का मतलब है ग्रेज्यूटी न लेने का विकल्प, यानी आप ग्रेज्यूटी का लाभ नहीं लेना चाहते। हमारी समझ से आपको 60 वर्ष की आयु में रिटायरमेंट का विकल्प देना चाहिए, क्योंकि हम जानते ही हैं कि इसे कभी भी बदला जा सकता है। प्रति वर्ष में दो बार विकल्प बदलने की सुविधा है। अगर आप हमारी बात करें तो हमने खुद 60 वर्ष का ही विकल्प दिया है। आशा है कि आपको आज का टॉपिक ज़रूर पसंद आया होगा। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर भेजें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे इसके लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। धन्यवाद।